हे गाइस, क्या आपको पता है कि मूर्ख लोगों की निशानियां क्या है और आप किस तरीक़ा से पता कर सकते हो कि मूर्ख की निशानियां क्या है? तो आज की इस वीडियो में आपको सात बड़े स्टेप बताने वाला हूं जिससे आप पता कर सकते हो कि मूर्ख कौन है। क्या पता आप भी मूर्ख हो सकते हो। अगर आपके अंदर एक भी इसमें से निशानियां आता है तो फिर आप भी मूर्ख की कैटेगरी में आने वाले हो। इससे पहले आप अपने वीडियो को ज़रूर देखिए, ठीक गाइस। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। गाइस फर्स्ट क्या है कि मूर्ख लोगों की वे अक्सर खुद के मुंह से खुद की तारीफ़ करते हैं। मूर्ख की फर्स्ट निशानी यह है कि खुद के मुंह से खुद की तारीफ़ करना मूर्खों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। इसीलिए आपको मूर्ख से हमेशा बचकर ही रहनी चाहिए। और मूर्ख की दूसरा निशानी यह है कि मूर्ख अक्सर जो होते हैं खुद को समझदार मानते हैं और सामने वाले व्यक्ति को पागल। क्या होता है ये, खुद को सबसे समझदार मानते हैं और सामने वाले व्यक्ति को अक्सर पागल। वे क्योंकि वह खुद की बात समझता है, किसी और की बात सुनता ही नहीं है, इसीलिए उसे कहा जाता है मूर्ख। एक जैसा काम करके अलग परिणाम की उम्मीद करते हैं। एक जैसा काम करके अलग परिणाम की उम्मीद करते हैं, ये मूर्ख की सबसे बड़ी निशानियां हैं। मूर्ख जो होता है मेहनत कम और बातें ज़्यादा करते हैं। मूर्ख की जो तीसरा निशानी यह है कि मेहनत तो कम करते हैं और बातें ज़्यादा करते हैं। आप इससे भी पता लगा सकते हो कि कौन मूर्ख है। ओके, सो नेक्स्ट क्या है कि बिना मांगे फालतू की सलाह देते हैं। जहां इनका कोई काम नहीं होता वहां फालतू में अपनी टांग घुसाते हैं। ये मूर्खों की सबसे बड़ी निशानियां हैं। यानी कहे कि बिना मांगे फालतू की सलाह देना मूर्खों की बड़ी निशानियां हैं। मूर्ख अपमान और सम्मान की कोई चिंता नहीं होती। मूर्ख की जो होती है, नहीं तो उसे अपमान की चिंता है और नहीं कहे तो सम्मान की चिंता है, क्योंकि वो मूर्ख ही तो है। तो मूर्ख की ये सात बड़ी निशानी आपको जानकर कैसा लगा, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाकर आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।